जो ट्रूडो कर रहे हैं वो तो कनाडा को बहुत पीछे ढकेल रहे हैं। देखिए, कनाडा भी इन चीजों से ग्रस्त है, आतंकवाद से वो भी ग्रस्त है, तो क्या इतने ज्यादा सेल्फिश हो चुके हैं ट्रूडो कि वो भूल गए हैं कि कनाडा के लोगों के हित के लिए क्या करना है? वो तो कनाडा के लोगों का भविष्य बर्बाद करने की कोशिशें कर रहे हैं।
आपने बिल्कुल सही फरमाया। मैं मैं फ्रांस में पहली पोजीशन में था, वहाँ के एक शहंशाह थे लुई कैथोर्स, लुई द फोर्टीन, क्या बोले थे? लेता से मुआ, यानी देश वो मैं हूँ। ट्रूडो मेरा ख्याल उसकी बहुत किताबें पढ़ता है और बौखला गया है। और इसको बोलिए अगर आप वो सुन रहा है, थोड़ी चरस कम खाया कर टाइगर, थोड़ी अकल आ जाएगी तेरे को।
नहीं, लेकिन Deepak Vohra जी, इससे बात आगे है, बहुत आगे है, क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जो राजनीति में सत्ता के जाने को बर्दाश्त नहीं कर पाते। क्या ट्रूडो को भी अब ये समझ में आ चुका है कि क्योंकि वहां पर जो खालिस्तानी है वो उसको सपोर्ट करते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, इलेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं, इसलिए वो खुल करके आ गया है सामने? क्योंकि समझिए आप, आतंकवाद का साथ देना अपने आप में गलत है।
आपने बिल्कुल सही कहा है कि उसको डर है कि मैं हार जाऊंगा। अब उसको ये भी डर है कि सरकार मेरी बहुत जल्दी टूट जाएगी और शायद उसको एक या दो सीटें मिलेंगी, अपनी सीट भी हार जाएगा। तो इस समय मैम डूब डूबते को तिनके का सहारा, जो कुछ वो कर सकता है, यहाँ हाथ मार रहा है, वहां हाथ मार रहा है, वो करता जाएगा।
नहीं, सवाल नहीं, सवाल तो ये है कि अगर आप हार रहे हैं तो क्या आप आतंकियों का साथ देंगे, आप गलत का साथ देंगे, आप किसका साथ देंगे, सवाल खड़ा होता है। लेकिन मैं ये भी जानना चाहूंगी, क्योंकि कनाडा में हमारी संख्या, भारत के जो लोग हैं बड़ी संख्या में वहां पर रहते हैं, ऐसे तो उनके लिए भी खतरा है।
हंड्रेड परसेंट। और मुझे डर है कि जो अब बहुत लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, कैनेडियन सिटीजन्स हैं ऑफ इंडियन ओरिजिन, या भारत मूल के जो लोग, भारतवासी जो वहाँ काम कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उन पर कहीं हमला ना हो। और फिर ट्रूडो बैठ के बोलेगा we will not tolerate this, और करेगा कुछ नहीं।
नहीं, एक और बात है, देखिए इस वक्त जो स्थितियां बनी हुई है कनाडा और इंडिया के बीच, मुझे नहीं लगता है कि इससे पहले इस तरीके की सिचुएशन कभी आई थी, और सिर्फ ट्रूडो की वजह से ही हुआ।
नेवर। हंड्रेड परसेंट। और मैं, मुझे इक्यावन साल हो गए हैं कूटनीति में, मैंने कभी नहीं देखा कि मेरे मंत्रालय इतना पावरफुल रिजेक्शन किया है किसी दूसरे देश के आरोपों का।
वोरा साहब, आप ये भी एक बार समझाइएगा, क्योंकि इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि भारत विरोधी एजेंडा या भारत विरोधी बात ट्रूडो पहले भी कह चुके हैं। साल 2018 में जब वो आए थे उस वक्त भी उन्होंने, हमने देखा था कि एक पूर्व मंत्री की हत्या जिस आतंकी ने की थी उसको उन्होंने डिनर पर बुलाया, यानी कि मंशा तो उनके 2018 से ही साफ है, अभी 24 या 2023 से नहीं, उससे पहले से हम लगातार देख रहे हैं।
ये ये कनाडा की एक समस्या है और क्लाउन ऑफ कनाडा पूरी तरह से जो ट्रूडो है इसको दोहराता है, इसको हम देख रहे हैं। बड़ा देश है, छोटी मानसिकता है। ट्रूडो को मालूम है कि भारत उसकी बात सुनेगा नहीं, ना कभी सुनी है। अगर मैम आज का तो भारत आप जानती हैं, ना आंख झुका के ना आंख उठा के, आंख से आंख मिला के बात करता है, तो वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर रहा कि किस तरह से मेरे पांच फाइव आइज बोलते हैं उनको, जो पांच अंधे देश हैं, जो जो ट्रूडो, जो मैंने उनको ब्रीफ किया, इसको ब्रीफ, मैंने टैक्सी वाले को बोला, मैंने वेटर को बोला ये हो रहा है। He has lost it completely ma'am, there is no two doubts about it. लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा, जो कनाडा का ये नुकसान कर रहा है, अगले साल या उससे बाद कनाडा को भुगतना पड़ेगा।
और कनाडा और इंडिया के रिश्तों का सबसे खराब दौर ये चल रहा है, जैसा Deepak Vohra जी आप ये कह भी रहे हैं, आपको लगता है इंटरनेशनल लेवल पर कनाडा का बॉयकॉट होना चाहिए?
होएगा हंड्रेड परसेंट मैम। भारत इस समय ग्लोबल साउथ का लीडर है, 130 देश हैं, वो भारत की बात सुनते हैं, ना कि इस रेसिस्ट आदमी की जो जिसका कोई व्यक्तित्व नहीं है, जिसकी कोई पर्सनालिटी नहीं है, जिसके दिल में, इसके दिमाग में या दिल में जरा सी भी सच्चाई नहीं है। उसके अपने लोग कहते हैं कि ये झूठा है।
देखिए वोरा साहब जी ट्वेंटी में आए तो गले लगे, लेकिन पीठ पर छुरा यहाँ पर घोंपते हुए नजर आ रहे हैं इस वक्त, ये कहना गलत नहीं होगा। लेकिन आप ये बताइए कि भविष्य अगर आप देखें तो क्या नजर आ रहा है आपको कनाडा का?
कनाडा की इकोनॉमी को सही होने में बहुत टाइम लगेगा और उसके पास बहुत कम बचा है इस समय। हाँ, उसके पास प्राकृतिक साधन बहुत हैं, लेकिन सही प्रकार से उनका प्रयोग नहीं कर रहा। इस समय वो अपनी सोशल इंजीनियरिंग करने की कोशिश कर रहा है कि इंडियन कम्युनिटी किसी तरह से, सिख कम्युनिटी, खालिस्तानी कम्युनिटी मुझे सपोर्ट करे, मैं वापस आ जाऊँ। ये इतनी जल्दी नहीं होता, इसमें कई साल लग जाते हैं। और फाइनली ट्रूडो साहब, अगर इतनी मोहब्बत है खालिस्तान की, आपका इतना बड़ा देश है, इतनी कम आबादी है, वहीं पे बना दो ना उसको, क्या समस्या है?
और उन्नीस सौ पिचासी को ये ट्रूडो क्यों भूल जाते हैं? ऑपरेशन कनिष्क को ये क्यों भूल जाते हैं?
हाँ हाँ।
इनके ही तो लोग मारे गए थे और उसके पीछे कौन था? खालिस्तानी थे। ये इसको क्यों भूल जाते हैं? ये तो सीधे सीधे वही बात है ना कि अपने अपने देश का ही साथ आप नहीं दे रहे। जब भी बात आती है खालिस्तानियों की, सबसे पहले वो तस्वीर सामने आती है, वो विमान सामने आता है जिसमें इतने लोग सवार थे और उसके बाद भी ट्रूडो को समझ नहीं आ रहा। ट्रूडो जैसा Deepak Vohra जी कह रहे हैं कि सिर्फ एक ही मकसद है, सत्ता मिल जाए, चाहे वो किसी भी कीमत पर मिल जाए। Last comment sir.
Last comment यही है कि मैम, अभी आपने जिक्र किया कनिष्का एयरक्राफ्ट का, 39 इयर्स हो गए हैं उसको नीचे गिरे हुए, और अभी कनेडियन पुलिस का एक बयान आया, हमारी इन्वेस्टिगेशन अभी तक चल रही है, 39 इयर्स, अब 300 साल और रुक जाओ, 300 साल के बाद उनका जो है फाइनल डिसीजन आ जाएगा। बेवकूफ़ है, हमारी पुलिस की तरह नहीं है, बहुत जल्दी हम काम करते हैं। ये खो चुके हैं मैम, ये रहते हैं गुजरी हुई दुनिया में, हम आज की दुनिया में रहते हैं।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और इसलिए हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान की राह पर चल चुका है और हालात आप देखते हैं कि कैसा होने वाला है। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इस बड़ी खबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द वापस लौटेंगे, आप बने रहिए Republic Bharat के साथ।
नॉर्थ कोरिया का जो तानाशाह है किम जोंग उन, उसके एक्शन की तस्वीरें सामने आई है और उसका एक्शन ये बता रहा है कि दक्षिण कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच जो तनाव है वो कितना बढ़ चुका है, क्योंकि ये एक्शन कहां लिया गया ये देखिए, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। वो सड़क जो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को जोड़ती थी उसको ही बम से उड़ा दिया गया है। और ये किसने किया है? किम जोंग उन ने। किम जोंग उन जिसको सनकी कहा जाता है, जिसको तानाशाह कहा जाता है, और उसकी सनक की एक और तस्वीर सामने आई है। दक्षिण कोरिया और नॉर्थ कोरिया को जो सड़क कनेक्ट करती थी, दोनों देशों को जो सड़क जोड़ती थी, जो इनके एक तरीके से कहें दोस्ती की निशानी थी, उसको उड़ा दिया है किम जोंग उन ने। और इसी के साथ ये बिल्कुल डिक्लेयर कर दिया है किम जोंग उन ने कि उसका दुश्मन नंबर वन कौन है। उसका दुश्मन नंबर वन है दक्षिण कोरिया। वक्त वक्त पर हम देखते रहे कि कैसे जो नॉर्थ कोरिया है वो मिसाइलों का परीक्षण करता रहा है, लेकिन इस बार उसने दक्षिण कोरिया को यह बता दिया है कि अगर उसके मुताबिक नहीं चलेगा दक्षिण कोरिया तो फिर अंजाम क्या होगा।
और चलिए बात करेंगे बाबा सिद्दीकी हत्या मामले की, क्योंकि इस पूरे मामले को लेकर क्राइम ब्रांच की टीम लगातार एक्शन मोड में इस वक्त नजर आ रही है। जैसे जैसे क्राइम ब्रांच की टीम एक्शन में नजर आ रही है, नए नए नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। दो और नाम, दो भाइयों का नाम सामने आया जो इस हत्या में शामिल है, पैसे उन्हीं ने दिए। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, नाम भी बताएंगे, शुभम और प्रवीण दोनों भाई जिन पर आरोप लग रहे हैं कि पैसा सुपारी इन्हीं दोनों ने दी थी। और उसके बाद आपने देखा कि तीन जो हत्यारे वो आते हैं और ताबड़तोड़ गोलियां बाबा सिद्दीकी पर बरसाते हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे, दोनों भाइयों ने मुहैया कराए थे पैसे हथियार। प्रवीण और शुभम ने ही आरोपियों से बात की थी और हत्या के लिए ऑफर भी किए थे पैसे।
तो प्रवीण लोनकर और शुभम लोनकर की हत्या में भी शामिल थे। लगातार ये बड़ी जानकारी इस वक्त आ रही है बाबा सिद्दीकी हत्या मामले में। जतिन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जतिन बताइए और क्या कुछ डिटेल निकल कर सामने आया?
आज बिल्कुल देखिए, अभी तक जो तीन गिरफ्तारी की गई है जिसमें दो शूटर शामिल है और तीसरा प्रवीण है। प्रवीण से पूछताछ में पता लगा कि लॉजिस्टिक प्रोवाइड कराने में इसकी बड़ी अहम भूमिका थी और सबसे बड़ी बात कि प्रवीण और शुभम ने मिलकर शूटर्स के साथ पुणे में कई दौर की बैठक जो है वो की गई है। बताया जा रहा है कि पांच बार पुणे के अलग अलग इलाकों में शूटर्स के साथ बैठी बैठक हुई और वहां पर इस पूरी रणनीति को तय किया गया कि किस तरीके से बाबा सिद्दीकी की हत्या करनी है। यह भी जानकारी मिल रही है कि दो सितंबर से जब शूटर्स को मुंबई के वर्ली इलाके में फ्लैट किराए पर दिलवाया गया था, उसके बाद बाबा सिद्दीकी के घर से लेकर बाबा सिद्दीकी के ऑफिस में घंटों ये शूटर्स जो है वो बिताया करते थे, बाहर सड़कों पर घूमते थे, किस समय कितने पुलिसकर्मी वहां पर मौजूद रहते हैं, किस जगह पर जो स्ट्रीट लाइट है वो नहीं है, कहां पर बाबा सिद्दीकी की जो पार्किंग है गाड़ी खड़ी होती है, तमाम ऐसी छोटी छोटी चीजें थी जो रैकी कर कर किया करते थे। जो लगातार हम अपने दर्शकों को शुरुआत से ये जानकारी दे रहे हैं कि शूटर्स को कोई फोन पे डायरेक्शन दे रहा था, वो डायरेक्शन दरअसल प्रवीण और शुभम दे रहे थे। ये दोनों भाई हैं, लॉरेंस गैंग से ये जुड़े हुए हैं और सिर्फ एक डेढ़ महीने से नहीं बल्कि काफी समय से ये लॉरेंस गैंग के लिए काम करते हैं। लॉरेंस गैंग के जितने भी शूटर्स हैं उनको लॉजिस्टिक फाइनेंशियल एड प्रोवाइड कराना इनका काम था। जो पैसे इनसे बरामद किए गए, पूछताछ में प्रवीण ने बताया कि वो पचास पचास हजार रुपए प्रवीण के जरिए ही शूटर्स को दिए गए थे। ये भी बात सामने आई है कि महज सिर्फ साढ़े तीन लाख रुपए नहीं बल्कि पांच लाख रुपए तक देने की जो बात है वो शूटर्स को दी गई थी। ये भी जानकारी मिल रही है कि शूटर शिव कुमार को ही गोली चलानी थी, बाकी जो दोनों शूटर्स थे उनको बैकअप के तौर पर रखा गया था। हालांकि जो भी बातें ये शूटर्स अभी तक पूछताछ के अंदर कन्फेस कर रहे हैं, उसी के आधार पर आगे की जो इन्वेस्टिगेशन है वो की जा रही है।
और ये डिटेल निकलकर जतिन आ रही है जो आप बता रहे हैं कि काम के बाद बड़ी रकम देने की बात भी सामने आई थी, पूछताछ में बड़े खुलासे हो रहे हैं। फिलहाल आगे भी इस खबर पर अपडेट लेते रहेंगे। जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं, अगर कनाडा ने भारत से पंगा लिया तो फिर अंजाम कितना बड़ा होगा, इस खबर को आपको बताते हैं।